दोस्तों, थोड़ा रुककर अगर आप ये वीडियो देख लोगे तो Realme P1 के बारे में आपको सारी चीजें पता चल जाएगी। देखिए, अभी तक तो आपने Realme P1 के बहुत सारे अनबॉक्सिंग और रिव्यू वीडियोस देख ही लिए होंगे, पर मैक्सिमम अनबॉक्सिंग और रिव्यू वीडियोस आज के डेट में YouTube के ऊपर पेड किए जाते हैं और इन्हीं पेड अनबॉक्सिंग और रिव्यू वीडियोस के पीछे स्मार्टफोन के बहुत सारे नेगेटिव पॉइंट्स इतने स्मार्टली छुपाए जाते हैं कि आपको ऐसा फील करवाया जाता है कि उस स्मार्टफोन के अंदर कोई निगेटिव पॉइंट्स है ही नहीं, पर ऐसा नहीं होता है। इसीलिए बिल्कुल शॉर्ट में अगले कुछ ही मिनटों के अंदर Realme P1 के सारे पॉजिटिव और निगेटिव पॉइंट्स, क्या इसमें अच्छा है क्या इसमें बुरा है, डिटेल में बताने वाला हूँ। इसीलिए ये वीडियो बिना स्किप किए आगे देखते रहिए। अब डिजाइन के मामले में देखिए, Realme ने उतने ज्यादा चेंजेस यहाँ पे Realme P1 के अंदर नहीं किए हैं। नॉर्मली जो सिग्नेचर डिजाइन आता है Realme का, उसी को यहाँ पे फॉलो बैक करते हुए Realme ने same unique touch Realme P1 के अंदर देने की कोशिश की है। मतलब बैक साइड से भी आप Realme P1 को देखोगे तो एक ही नजर में आप फोन देखकर कह पाओगे कि ये Realme का फोन है। पॉलीकार्बोनेट फ्रेम है जी हाँ, प्लास्टिक फ्रेम आपको यहाँ पे मिलती है, फ्लैट एजेस है और फ्लैट डिस्प्ले के साथ Realme P1 यहाँ पे आता है। ऑब्वियसली पंद्रह हजार रुपीस के अंदर हमें कोई कर्व डिस्प्ले तो यहाँ पे नहीं मिलने वाला। 6.67 इंच का फुल HD plus AMOLED या फिर OLED display Realme P1 के अंदर हमें दिया गया है। तो देखिए, नो डाउट यहाँ पे डिस्प्ले क्वालिटी एकदम बेहतर है Realme P1 के अंदर, जो कि 120 हर्ट्ज की हायर refresh rate के साथ आता है और इसके अंदर 1200 नीट की पीक ब्राइटनेस प्रोवाइड की जाती है। तो डेफिनेटली Realme P1 का आउटडोर विजिबिलिटी एक्सपीरियंस बेहतर ही 1200 नीट ब्राइटनेस के साथ होने वाला है। आपको 120 हर्ट्ज का refresh rate तो यहाँ पे मिलता है, पर जब भी आप गेमिंग Realme P1 के अंदर करोगे तो गेमिंग के अंदर refresh rate घटकर यहाँ पे 90 हर्ट्ज का हो जाता है। ये पॉइंट आपको यहाँ पे नोट करना पड़ेगा। अब परफॉर्मेंस के मामले में MediaTek Dimensity 7050 प्रोसेसर दिया गया है। अब मैं यहाँ पे बिल्कुल भी ये नहीं कहने वाला हूँ कि ये स्टेबल प्रोसेसर है। स्टेबल प्रोसेसर तभी कहा जाता है जब किसी फोन के अंदर थोड़ा पुराना प्रोसेसर लगा हुआ होता है। तो ऑब्वियसली मैं यहाँ पे डायरेक्टली कहूँगा कि MediaTek Dimensity 7050 पुराना प्रोसेसर है, पर डोंट वरी, एक 5G रेडी प्रोसेसर है, तो परफॉर्मेंस आपको यहाँ पे ठीक ठाक ही Realme P1 के अंदर मिलने वाला है। हाँ, LPDDR4x RAM type, UFS 3.1 storage type यहाँ पे देकर Realme ने बहुत अच्छा काम किया है, क्योंकि 20-20, 25-25 हजार रुपीस फोन के अंदर भी हमें UFS 2.1 storage type आज की डेट में कंपनियां प्रोवाइड कर रही है। तो यहाँ पे एक थम्स अप Realme के लिए बनता है कि उन्होंने UFS 3.1 storage type हमें प्रोवाइड किया है। अब Android 14 वर्जन हमें out of the box Realme P1 के अंदर देखने को मिलता है। इसी साथ आपको 2 साल के मेजर OS अपडेट और 3 साल के सिक्योरिटी पैच अपडेट Realme की तरफ से Realme P1 के अंदर प्रोवाइड किए जाते हैं। ये डेफिनेटली यहाँ पे बहुत अच्छा काम Realme ने किया है।
इसमें मैं यहाँ पे बिल्कुल भी क्रिटिसाइज नहीं करूंगा, बल्कि मुझे बहुत अच्छा लगा कि पंद्रह हज़ार रुपीज़ के अंदर वाले फ़ोन के अंदर भी हमें दो साल के ओएस अपडेट और तीन साल के सिक्योरिटी पैच अपडेट्स मिल रहे हैं। तो यहाँ पे एक बिग थम्स अप realme के लिए बनता है। कैमरा के मामले में थोड़ा लैग जरूर से यहाँ पे realme P1 करता है। जी हाँ, रेयर में सिर्फ और सिर्फ ड्यूअल कैमरा सेटअप हमें realme P1 के अंदर देखने को मिलता है। ट्रिपल कैमरा सेटअप यहाँ पे नहीं दिया गया है, नोट करिएगा। 50 मेगापिक्सल का यहाँ पे मेन सेंसर है और 2 मेगापिक्सल का सिर्फ नाम का यहाँ पे मैक्रो या फिर डेप्थ सेंसर आप कह सकते हो। और फ्रंट में 16 मेगापिक्सल की सेल्फी हमें प्रोवाइड की जाती है realme P1 के अंदर, जिससे आप डिसेंट क्वालिटी की फोटोग्राफ्स आराम से realme P1 से कैप्चर कर पाओगे और ठीक ठाक वीडियोस भी आप यहाँ पे realme P1 से कैप्चर कर पाओगे, नो डाउट। देखिए अब यहाँ पे बजट लेवल का फ़ोन है तो बजट लेवल की ही फोटोग्राफी आपको realme P1 के अंदर देखने को मिलेगी। क्या आपको realme P1 का डिटेल कैमरा रिव्यू चाहिए? नीचे मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, मैं इसका एक डिटेल कैमरा रिव्यू आपके लिए स्पेशली लेकर आऊंगा। हाँ, पाँच हज़ार एम एच की ह्यूज बैटरी है जो कि 45 वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ आती है। अब पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है तो डोंट वरी, आपको यहाँ पे टेंशन लेने की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। दिन भर realme P1 आपको यहाँ पे नॉर्मल यूजेस में आराम से चलने वाला है। हाँ, अगर आप हाई एंड गेमिंग या फिर कंटिन्यू गेमिंग realme P1 के अंदर करना चाहोगे तो हो सकता है ये पाँच हज़ार एम एच की बैटरी आपको दिन भर ना चले, ये तो यूज करने के बाद ही पता चलेगा। हाँ, वाटर रेजिस्टेंस के लिए यहाँ पे I P fifty four की रेटिंग realme P1 के अंदर मिलती है, पर यहाँ पे एक बात नोट करिएगा, छोटे मोटे वाटर स्प्लैशेस से ही realme P1 यहाँ पे प्रोटेक्ट होता है। अगर पानी के अंदर पूरा realme P1 आप सबमर्ज कर दोगे तो यहाँ पे वाटर डैमेज आपका realme P1 हो सकता है। सारे सेंसर का सपोर्ट realme P1 के अंदर मिलता है। वाईफाई 6, ब्लूटूथ 5.2 और डुअल स्टेरियो स्पीकर। जी हाँ, मोनो स्पीकर नहीं है, सिंगल स्पीकर नहीं है, आपको realme P1 के अंदर डुअल स्टेरियो स्पीकर मिलते हैं, जिससे आपका मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस बिल्कुल नेक्स्ट लेवल का होने वाला है। और यही नहीं दोस्तों, realme P1 के अंदर हमें 3.5 mm जैक भी मिलता है, तो एक्स्ट्रा ब्लूटूथ हेडफोन खरीदने की जरूरत भी आपको यहाँ पे बिल्कुल नहीं है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ आपको जायरोस्कोप का सपोर्ट भी realme P1 के अंदर देखने को मिलता है। अब अगर लास्ट में मैं मेरा ओपिनियन बताऊं realme P1 के बारे में तो डेफिनेटली देखिए, बजट रेंज के अंदर अगर आप कोई फ़ोन ढूंढ रहे हो तो realme P1 आपका डेस्टिनेशन हो सकता है। जी हाँ, मिड रेंज गेमिंग के लिए, normal day to day activities के लिए realme P1 बेहतर ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। बाकी आपके realme P1 के बारे में कोई भी सवाल होगे तो नीचे मुझे कमेंट में ज़रूर पूछे, मैं हर कमेंट का रिप्लाई करता हूँ। और अगर आप TechBuro के ऊपर नए होगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं हमेशा TechBuro के ऊपर आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कर दो। जय हिंद, वंदे मातरम।